नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूँ आप सभी का शिक्षा प्रवाह में। दोस्तों, मैं करुणा ये वीडियो लेकर आई हूँ क्लास ट्वेल्थ के PAINTING सब्जेक्ट के स्टूडेंट्स के लिए और इस चैप्टर में हम पढ़ने वाले हैं समकालीन आधुनिक भारतीय कलाकारों के चित्र पर कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न उनके Answers के साथ। तो शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से। तो दोस्तों, आपका क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, मदर टेरेसा नामक चित्र में क्या प्रदर्शित किया गया है, इसके रचनात्मक संयोजन का वर्णन कीजिए। तो मदर टेरेसा चित्र के चित्रकार का नाम मकबूल फिदा हुसैन है, जिसको एम एफ हुसैन बोल देते हैं हम। और इस चित्र में इन्होंने ममतामयी मदर टेरेसा तथा उनकी संस्था द्वारा किए जा रहे मानवीय संवेदनाओं से परिपूर्ण विभिन्न कार्यों रूपों को दर्शाया है। नीले बॉर्डर वाली साड़ी को चित्रकार ने इस तरह से विस्तारित किया है कि उसमें धर्म, जाति, नस्ल में रंग भेद जैसे विकृत भावनाओं से परे रंगीत रंग रहित चेहरे का आभास होता है। उस साड़ी के एक सिरे द्वारा अनाथ बेघर बच्चों का प्रतिनिधित्व करती एक बालिका को ममतामयी आश्रय प्रदान किया गया है, तो दूसरी ओर एक बीमार को घुटनों पर लेटे हुए दिखाया गया है। एक दाहिना हाथ उन्हें आशा, धैर्य तथा हिम्मत रखने का संकेत देता प्रतीत होता है। नीले बॉर्डर के साथ चित्रित पीली साड़ी वाली आकृति एक शिशु का लालन पालन ममता मई आंचल में करती, देखो दोस्तों यहाँ पे नहीं लिखा हुआ है, ये नहीं ना हो के मई है, ममता मई आंचल में करती दिखाई पड़ती है। इस तरह इस चित्र को तीन चरणों में बांटकर चित्रकार ने अपनी भावना को अभिव्यक्ति दी है। क्वेश्चन नंबर सेकंड है आपका, राम समुद्र का मद मर्दन करते हुए। मद का मतलब होता है अभिमान, मैंने पहले भी बताया था। तो अभिमान चूर्ण चूर्ण करते हुए, घमंड तोड़ते हुए नामक चित्र में किस विषय को चुना गया है? क्या कलाकार चित्र के द्वारा उसे प्रकट करने में सफल रहा है? तो देख लेते हैं इसका आंसर। राम समुद्र का मद मर्दन करते हुए चित्र का विषय हिंदू धर्म की पवित्र धार्मिक पुस्तक रामायण से लिया गया है। इस चित्र में चित्रकार के द्वारा रामायण में घटित होने वाली उस घटना को चित्रकार ने साकार रूप से चित्रित किया है, जिसके अंतर्गत श्री राम समुद्र को पार करने के लिए रास्ता मांगने की गुहार लगाते हैं, लेकिन समुद्र अपने अभिमान में चूर होकर श्री राम की पुकार को नकार देते हैं, जिससे श्री राम समुद्र को सुखाने की चेतावनी देते हुए धनुष पर बाण चढ़ाते हैं। राम को क्रोध में देखकर समुद्रदेव बाहर आते हैं और उनसे विनती करते हैं कि वे उन्हें क्षमा कर दें।
हमें लगता है राजा रवि वर्मा इस पूरे दृश्य को साकार रूप देने में पूरी तरह से सक्षम रहे हैं। चित्र में श्री राम को सफ़ेद धोती पहने तथा हाथ में धनुष बाण पकड़े चित्रित किया गया है तथा समुद्र देव को लहरों के बीच में अपनी दोनों पत्नी के साथ चित्रित किया गया है। चित्र को देखकर ऐसा आभास होता है कि यह घटना अभी कहीं पर घटित हुई है। तो दोस्तों आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर तीन पे। क्वेश्चन नंबर तीन है, माँ और बच्चा नामक चित्र में कला की शैलीगत विशेषताओं पर लेख लिखिए। तो यहाँ पर माँ और बच्चा चित्र की शैलीगत विशेषताएं बच्चों आपको बतानी है। तो माँ और बच्चा चित्र के चित्रकार का नाम जामिनी रॉय, यामिनी रॉय, जैमिनी रॉय, सारी एक ही बात है। तो यामिनी रॉय की कला लोक कला और आधुनिक कला का सम्मिश्रण है। माँ और बच्चा चित्र में भी यह विशेषता देखने के लिए मिलती है। कौन सी विशेषता? मतलब चित्र के अंदर आधुनिकता का भी सम्मिश्रण हमें देखने मिलता है और पारंपरिकता का भी आ, कुछ पुट हमें इस चित्र में देखने मिलता है। इस तरह से यामिनी राय का माँ और बच्चा चित्र आधुनिक और परंपरागत शैली से मिलकर बने आदित्यपूर्ण कृति है। इस चित्र की विशेषता इसके सपाट पीले, गहरे भूरे, सफेद व सिंदूरी रंगों का अद्भुत सौजन्य है। दोस्तों यहाँ पे जो कैमरा लिखा हुआ है ये कैमरा नहीं है, ये टेम्परा है। टेम्परा विधि से बनाई गई इस चित्र में माँ और बच्चे के बीच में असीम प्रेम को दिखाया गया है। स्त्रीत्व की संपूर्णता में मातृत्व की अनिवार्यता भारतीय दर्शन को भी यहाँ पर चित्रकार ने दिखाया है। अलंकारों की कमी को पूरा करने के लिए चित्रकार ने चित्र में हरे, सफेद, ये स्लेट ना होकर के सफेद है, काले रंग पर रेखाओं के बीच बेहतरीन संयोजन स्थापित किया है। दोनों मानवाकृतियों के चेहरे के भाव तथा आंखों का आकार लगभग समान है, परंतु विस्मयकारी है। इस चित्र की कोमलता और लयात्मक रेखाओं ने इस चित्र को विशिष्ट बना दिया है। देख लेते हैं question number four. Question number four है, राजा रवि वर्मा की अन्य प्रमुख कृतियों का विवरण दीजिए। तो राजा रवि वर्मा को भारत के पौराणिक चित्रकार के रूप में जाना जाता है। इन्होंने छाया प्रकाश का प्रयोग करके सर्वप्रथम भारत में तेल रंगों से चित्रांकन करना आरंभ किया। इस कारण इन्हें भारत का पहला तेल चित्रकार के रूप में भी जाना जाता है। तो दोस्तों भारत के पहले तेल चित्रकार थे राजा रवि वर्मा। और इस पर एक क्वेश्चन भी मैंने जीएस जीके वाला जो अभी इन दिनों मैंने चलाया है, जो मैं रोज़ एक वीडियो डालती हूँ जिसमें मैं कुछ जीके और जीएस के क्वेश्चन अपलोड करती हूँ, उसके अंदर भी ये क्वेश्चन आपका दिया हुआ था। तो राजा रवि वर्मा की अन्य प्रमुख कृतियाँ हैं श्री कृष्ण, हरिश्चंद्र, रावण और जटायु, इंद्रजीत की विजय, भारतीय विक्रेता, और शकुंतला का दुष्यंत को पत्र। ये जो भारतीय विक्रेता है, ये भारतीय फल विक्रेता यानी कि फ्रूट सेलर है। क्वेश्चन नंबर फाइव है आपका, ग्रामीण परिवेश पर आधारित अमृता शेरगिल के चित्र हल्दी चक्की का विवेचन कीजिए। तो ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, देख लेते हैं इसको। हल्दी चक्की चित्र में हरे पीले गहरे रंग से धुंधली पृष्ठभूमि में तीन महिला आकृति को दो बड़े वृक्ष के हल्दी पीसने वाली चक्की के इर्द गिर्द बैठे हुए दिखाया है। इसके अतिरिक्त एक महिला को काले लिबास में वृक्ष के दोनों तनों के पीछे अपने दाहिने हाथ को कान के पास तक ऊपर उठाए चित्रित किया गया है। सभी के परिधान चटक हैं, लाल और सफ़ेद रंग से चित्रित हैं। एक महिला को चक्की का हैंडल पकड़े हुए दिखाया गया है। चित्र में एक बालिका को वृक्ष के मूल तने से पीठ सटाए बैठे हुए दिखाया गया है, जिसने अपने दाहिने हाथ में वृक्ष की एक डाली को पकड़ा हुआ है। इस चित्र में महिला के चेहरे स्पष्ट नहीं हैं, किंतु एक महिला ने जो अपने पैरों में आभूषण पहना है उसको चित्रकार ने बहुत अच्छे से दिखाया है। वृक्ष के तने महिलाओं द्वारा पहने गए परिधान क्षेत्र की विशिष्टता, मतलब वृक्षों के तने और महिलाओं के जो वस्त्र उन्होंने पहने हुए हैं, यानी कि परिधान जो उन्होंने पहने हुए हैं, वो उस जगह की यानी क्षेत्र की विशिष्टता यानी विशेषता को दर्शाते हैं। अमृता शेरगिल ने अपने चित्रों में भारतीय परिवेश में महिलाओं की दुर्दशा में काम के बोझ को अपनी रचनाओं में महत्वपूर्ण स्थान दिया है और उनके चित्रों के विषय भी लगभग यही रहे हैं। तो दोस्तों, ये था आपका चैप्टर नंबर ग्यारह, समकालीन आधुनिक भारतीय कलाकारों के चित्र। उसका पूरा का पूरा solution, सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एंड आंसर मेरी इस वीडियो में है। आशा करती हूँ आपको समझ आए होंगे। तो दोस्तों, मेरी वीडियो को लाइक करना ना भूलें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें, जिससे कि आगे आने वाली वीडियो भी आप लोग देख पाएँ।